हेलो गाइस नमस्कार गाइस सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो को इतना प्यार देने के लिए वीडियो को पूरा देखें गाइस काफी इंपोर्टन्ट वैल्यूबल नॉलिज मैं आप लोगों के शेयर करने वाला हूं और वीडियो के एंड में मैं डाउन चाहे आप घर पे देख रहे हो, या फिर होटल में हो या रस्टरेंट में हैो सर्विस में आपके इंपॉर्टन है आज का मेनली बात यह है कि काफी लोग सोच रहे हैं कि अभी करोना वायरिस का नया वेरियंट आ गया है तो सिचुवेशन क्या होने वाले क्या जॉब में इसके अफेक्ट पड़ रहे हैं या जॉब ढूंडने के लिए जो एब रोड में टूर्स वीजा का प्लानिंग कर रहे हैं क्या उनके करियर पर या फिर उनके जो विजिट है उसके कोई एफेक्ट होने वाला है इस करोना वायरिस से एक चीज मैं किलियर कर देता हूं अभी यूवई के अंदर और कंट्रिस का मुझे मैं आपको कॉन्फिडेंट ली नहीं बोल सकता है लिग बहुत ज़्याद नॉर्मल सिच्वेशन है अभी ऐसा यहां पर कुछ भी नहीं है और कंट्रिस का मैं आपको कॉन्फिडेंटली नहीं बोल सकता लेकिन मैं इस्पेशली यूई का बोल रहा हूं क्योंकि मैं यहां पर रह रहा हूं और दुबई में तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है अभी तक तो आगे भी ऐसा ही रहे चल रहा है तो यह गाइस तो अगर आप विजिट वीज़ा का प्लानिंग कर रहे हैं तो आप मिनिम्म थ्री मंथ का विजिट वीज़ा पर आओ वह ज्यादा बैटर रहेगा आपके लिए क्योंकि एक मेहने में कभी-कभी आपक देखना पड़ता है फिर आप यहां पर आके यहां पर भी कुछ लोकल अप्लिकेशन से उसमें भी जॉब मिलती है वह अप्लिकेशन डाउनलोड करोगे नंबर लोगे तो टाइम लगता है तो एक महिना मेरे इसाब से कम हो जाता है तो अगर आप विजिट वीज़ा का प् क्योंकि उसके प्रोसेस में मिनिमम एक महिना भी लग सकता है या फिर उससे भी ज़्यादा लग सकता है और बीच से परच्चे जिन तो लगता ही है कहीं पर अर्जेंट रिक्वार्मेंट होता है वो बात अलग है कि तो यही में अभी salary में कोई affect नहीं है डाइज salary भी वही दे रहे हैंँ अर कोविद का यहाँ पर कोई भी ज्यादा इस्यू नहीं है बट येस इस अधिसम टाइम हम लोग जब भी बाहर जा रहे है और जो भी यहाँ पर बाहर जा रहे हैं प्रॉपर मास्क पैंड रहे है प्रोपर सेनिटाइज वह सब फॉलो कर रहे है रूल रेगुलेशन बट यस जॉब से रिलेटेड यहां पर अभी अभी कोई ऐसा सुचुवेशन नहीं है बहुत सारे रेस्टोरंट्स ओपनिंग में डिलेज हो रहे हैं वह ड्यू टू बहुत सारे चीजें होती है काफी रे यहां पर दिलिवरी यह बहुत सारे उसमें चीजें होती हैं जो कि यूट मैंट्स बाहर की कंट्री से चीजें ओर करना क्योंकि रेस्टोरंट के लिए आप सिर्फ सब कुछ यूई में नहीं मिलेगा बहुत सारी चीजें बाहर से मंगवानी पड़ती हैं दूसरी कंट्री तो इस बड़िश से भी कभी कभी रेस्टोंट्स दिले हो जाते हैं तो यह था गाईस सो क्लियरली मैं बोल रहा हूं आपको आप यह डेफिनेटली आ सकते हैं विजट वीज़ए पर जॉब सर्च कर सकते हैं एक बाई चीज़ में और क्लियर कर देता हूं गाईस मैं कोई जॉब नहीं देता हूं बहुत सारे लोग को लगता है कि मेरा खुद का कंसल्टेंसी है और मैं जॉब देता हूं नहीं है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है हैं सो आप जौब के लिए मुझे मैसेश कर रहें तो इरहा है ती और जॉबिसली में צोड़ा है सदो आपको बट जॉब आपको पता है यूटूब से कितने कोरेज करेंगे तो इतना पॉसिबल नहीं हो पाईगा, to be honest, but yes, जहां तक मैं help कर सकता हूं, मतलब इन चीज़ों में, apart from job, I will definitely can do recipes से related, कोई advice से, guys, all about experience होता है, मैंने industry में 10 से 12 साल हो गए है, मैंने different properties में काम करा है, world के different different luxurious properties में काम कर रहा है, तो उसका experience का जो निचोड है, वो definitely आप लोगों के लिए फाइदा मन्द हो सकता है, especially जो new है, industry में, जो कि अभी hotel management कर रहे हैं, उनको कौन से section चूज करना चाहिए, कौन से section उनके career के लिए better होगा, या फिर कौन से country में उनके लिए अच्छा रहेगा, या फिर बहुत सारे लोग agent के चकर में फस जाते हैं, यह experience मैंने अपने गलतियों से सीखे, जो मेरे पास आये हैं, वो definitely मैं आपको share कर सकता हूँ, but regarding job, I think it's quite tough, तो यह था guys, आज को topic, so आप लोग visit visa पर definitely आ सकते हैं, and good luck, job यहाँ पर आये, I hope आप लोगो job मिलेगा, and definitely मिलेगा, my best wishes with you guys, and अब बात चलते हैं, recipes के उपर, अब चलते हैं, आज का recipe के उपर, so guys, आज बहुत common recipe मैं आप लोगों को share कर रहा हूँ, मैं एक pasta dough का recipe आपको share कर सकते हो, इस pasta dough को कोई भी chef reject नहीं करेगा, क्योंकि जो यह recipe है, मैंने already authentic Italian chefs ने मुझे बताया है, और वो भी इससे चोटे मुटे shape ने नहीं बढ़ाया है, बहुत बड़े level के chefs ने बताया है, और मैंने उनके साथ practically यह recipe काफी time तक बनाया भी है, और हमारा result बहुत positive रहा है, तो यह recipe आप लिख लीजिए, तो मैं आपको dough का recipe बताऊंगा, इस dough का recipe के लिए आप इस dough से आप जो मैं dough का recipe बताऊंगा, उससे आप पापा देले पास्ता बना सकते हैं, तगले तेले बना सकते हैं, कपू तो similar है तो बहुत जादा better है, तो अगर आप एक kilo यह flour लेते हैं एक kilo flour में आप लोग 9 से 10 eggs डालेंगे, hold, eggs को पहले beat करने के बाद, slowly slowly जब आप machine में गुमाते हैं, तो eggs को slowly slowly डाले, थोड़ा उसमें pinch of salt भी डाले, So guys, इसको dough को machine में आपका बन जाने के बाद, आप इसको vacuum pack कर लीजिए and keep aside, एक दो घंटे बाद आप इसको use कर सकते हैं, आप घर पे बना रहे हो, तो definitely घर पे machine तो होगी नहीं, तो आप इसको क्या कर सकते हैं, एक egg का quantity बढ़ा दें इसमें, तो 10 की जगह आप इसमें 11 egg ड kg, तो यह है guys, आज का बहुत simple recipe है, और इस dough से जैसे कि मैंने बोला आपको, इसे बहुत कुछ बना सकते हैं, लेकिन मैं minimum आपको दो पास्ता सजिस्ट करूँगा, तले तेले and पापा देले, दो पास्ता आप definitely इसे बना सकते हैं, और obviously यह बहुत अच्छा कोई भी sauce के साथ आपको दे सकते हैं, आप मीट के साथ दे सकते हैं, रगू के साथ दे सकते हैं, आप इसको बटर मेलचन के साथ दे सकते हैं, आप इसको मश्रूम सॉस के साथ दे सकते हैं, तो sauce आपके choice के उपर है, आपको यह कौन से sauce के साथ देना, बहुत सारे लोग tomato sauce के साथ भी देते ह है तमाटा सोस मुझे पसंद नहीं इसके साथ बटो इफ यू वांट अफोस्ट यू रचोइस बट दर रेसिपे इस तो यह वीडियो आपको कैसा लगा डफिनिटल अपने कमेंट्स में बताओ गाई जैंग गुद लग यार थैंक यू वेरी मुच पो वाचिंग इस वीडि